अरे सुतरी डॉन, आप हमको काहे मारना चाहते हैं? पहले हमको हमारा गलती तो बताइए, हम किए क्या है?
अरे तुम्हारी गलती ये है कि तुम्हारी बचिया हमारे होने वाले दामाद के साथ इश्क लड़ा रही है। और मेरा दामाद भी तुम्हारी बचिया से प्यार करता है। और ये सब जानने के बाद भी तुम उस लोग को रोक नहीं रहे हो। ये तुम्हारा गलती है। और तुम्हारी बचिया का गलती ये है कि हमरे होने वाले दामाद से वो इश्क लड़ाने का हिम्मत कैसे की?
अरे क्या बोल रहे हैं सुतरी डॉन साहब? हमारी बच्ची आपके दामाद से प्यार करती है। हमको तो नहीं मालूम है ये सब। ये तो हमारा मोहल्ला में एक लड़का रहता है, काला कलूठा, काला कद्दू, उससे प्यार करती है। क्या री, अब तुम्हारा इतना हिम्मत बढ़ गया कि तुम सुतरी डॉन का दामाद से भी प्यार करने लगी। तुम्हारा भी शौक बदलते रहता है क्या? कभी काला कद्दू, कभी सुतरी डॉन का दामाद।
अरे जो काला कद्दू है ना, वही हमारा दामाद है।
अरे क्या? आपका होने वाला दामाद काला कद्दू है? वो कैसे आपका दामाद बन गया?
अरे हमारा बचिया को वो पसंद आ गया है, इसीलिए अब वो मेरा दामाद बनेगा और मेरा बचिया का पति। और कल ही इस लोग का शादी होगा और जो मेरा बचिया के प्यार के बीच में आएगा, उसको हम बीच में से काट देंगे। इसीलिए तुमको और तुम्हारा बचिया को हम उठाए हैं, क्योंकि तुम्हारी बचिया की वजह से मेरी बचिया का लाइफ बर्बाद हो सकता है। और जब तक ये लड़की ज़िंदा है, तब तक काला कद्दू मेरी बचिया से शादी नहीं करेगा। इसीलिए अब तुमको और तुम्हारी बेटी को मरना पड़ेगा। अगर कोई तुम्हारा आखिरी ख्वाहिश है तो बता सकते हो।
अरे सुतरी डॉन, हमारा यही आखिरी ख्वाहिश है कि आप हमको और हमारा बच्चिया को ज़िंदा छोड़ दीजिए। हमारा यही आखिरी ख्वाहिश है। क्योंकि वो काला कलूठा हमको भी नहीं पसंद है। हम तो चाहते ही थे कि वो हमारा बचिया के जीवन से चला जाए। वो तो अच्छा हुआ कि आप उसको पसंद कर लिए।
अरे हम नहीं पसंद किए है, हमने बचिया पसंद की है। पसंद तो वो काला कलूठा हमको भी नहीं आया, लेकिन क्या करे, मेरी बचिया को पसंद है ना तो शादी करवाएँगे उससे।
अरे हाँ हाँ सुतरी डॉन, हम भी वही बोल रहे हैं। अब आपके बचिया की खुशी के बीच में मेरी बचिया नहीं आएगी और ना ही हम इसको आने देंगे। ये मेरा वादा है, टकला नेता का वादा। एक बार आप हमको जीवन दान दीजिए, अगर हम अपना वादा पूरा नहीं कर पाए तो हम खुद चलकर आपके पास आएँगे, आप हमको गोली मार दीजिएगा।
अरे तुम सही में चाहते हो काला कद्दू तुम्हारा दामाद नहीं बने?
अरे हाँ हाँ हम तो उसको देखना भी पसंद नहीं करते हैं।
अच्छा ठीक है, ऐसे तुम नेता हो, तुम्हारे बात पे विश्वास हो तो नहीं रहा है, लेकिन फिर भी कर लेते हैं।
अच्छा हुआ डॉन मान गया, साला जान बच गया हमारा। ये साला काला कलूठा हमारा जीवन में पनौती बन गया है। साला जहाँ फंस जाता है, हमको भी लपेट लेता है। ये तो अच्छा हुआ डॉन उसको पसंद कर लिया। अब हमारा जीवन से भी चला जाएगा वो, और हमारा बचिया के जीवन से भी। और अब साले को पता चलेगा, डॉन के घर जाएगा ना, उसको पता चलेगा जीवन क्या होता है और डर क्या होता है। ज़्यादा उछलता है ना, उछलना बंद हो जाएगा उसका। तो सुतनी डॉन जी, विदा कीजिए हमको।
अरे हाँ हाँ पहले शादी हो जाए, करेंगे फिर विदा तुमको भी, क्योंकि हम रिस्क नहीं ले सकते अपना बचिया का जीवन में। पहले शादी होगा, बाद में तुमको छोड़ेंगे। तब तक तुम मेरे यहाँ मेहमान बन के रहो। कहा है कि ऐसे भी हम शादी में किसी को नहीं बुलाएँगे, कम से कम कोई तो रहना चाहिए शादी देखने के लिए।
अरे हाँ हाँ सुतरी डॉन, जैसा आप बोलिए।
बस ये याद रखना, तुमसे या तुम्हारी बचिया से कोई भी गलती हुआ तो तुम घर नहीं जाओगे, सीधा ऊपर जाओगे।
अरे काला कल उठा, तैयार हो गए हमारा बचिया से शादी करने के लिए? इज़्ज़त से लास्ट बार पूछ रहे हैं। काहे कि अगर तुम तैयार नहीं हो तो तुमको बता देते हैं, शादी तो तुमको करना ही पड़ेगा, चाहे इज़्ज़त से करो या लात खा के। अगर इज़्ज़त से शादी करोगे तो हमारा स्टाफ सब भी तुम्हारा इज़्ज़त करेगा, और अगर लात खा के शादी करोगे तो हमारा स्टाफ शादी होने के बाद भी तुम्हारा इज़्ज़त नहीं करेगा। हो सकता है शादी के बाद भी तुमको लती आता रहे, क्योंकि उसके बाद तुम्हारा जीवन सिर्फ़ एक नौकर का होगा, हमारा बचिया का कुत्ता बन के रहोगे। इसीलिए प्यार से पूछ रहे हैं, तुम्हारे तरफ़ से हाँ है कि नहीं? अरे घूरता क्या अरे कार्टून जात, बोल।
अरे बोलो ना, घूर क्या रहा है? मुँह बंद करके बैठ गया है। बोलो, साला तुम्हारे चक्कर में मेरा जान भी चला जाएगा।
अरे तुम्हारा भाई ना बहुत डेट है, ऐसे नहीं मानेगा।
अरे ये मानेगा, सिर्फ़ मेरे पापा का बात मानेगा। पापा आ गए ना तो लात मार मार के इससे बात मनवाएँगे।
अच्छा तो तुम्हारा बाप इसको मनवा सकता है शादी के लिए ना, तो उसको भी आज उठवा लेते हैं, ऐसे भी तो शादी में उसका ज़रूरत पड़ेगा ही।
अरे ये क्या बोल दिया हम? अब तो ये पागल पापा को भी उठा लेगा। और अगर ये पगलेट शादी नहीं किया तो हम लोग के साथ साथ पापा को भी ये गुंडा मार देगा। अरे पगलेट बोलो ना, शादी करेगा कि नहीं करेगा? मुँह देकर आकर आके तरह बोलो। अरे ये पगलेट तो कुछ बोल ही नहीं रहा है, क्या करें हम? एक काम करें क्या, डॉन का बचिया तो हमको भी पसंद आया था, हम ही उससे शादी कर लेते हैं, जान बच जाएगा और हमारा पावर भी बढ़ जाएगा। एक बार पूछ के देखते हैं। डॉन अंकल एक रिक्वेस्ट है, अगर ये नहीं मान रहा है तो इससे भी बढ़िया एक स्कीम है मेरे पास। काहे नहीं आप अपना बचिया का शादी इसकी जगह हमसे करवा दीजिए, क्योंकि हम दोनों का शक्ल तो मिलता है लेकिन हम इससे ज़्यादा हैंडसम है और आपको भी पसंद है। बचिया को तो आप मना ही सकते हैं पटिया के।
अरे चुप, यहाँ पे कोई एक्सचेंज ऑफ़र थोड़ी ना चल रहा है कि काला कद्दू की जगह तुमसे शादी करवा दे। हमारी बचिया का प्यार है ये, कोई मज़ाक नहीं चल रहा है। तुमको क्या लगता है मेरी बचिया अगर इससे प्यार नहीं कर रही होती तो इसका इतना नौटंकी देखते हैं, अभी गोली मार देते साले को। आइंदा से ऐसा सवाल पूछा या मन में भी सोचा तो तुमको सबसे पहले गोली मार देंगे।
अरे ये डॉन भी साला पागल है, इसको इतना बढ़िया ऑफ़र दिए, इसको सराई हुआ चीज़ पसंद आता है तो हम क्या करें? और तुम मेरा पगलेट साला, हाँ करो शादी के लिए, नहीं तो तुमको हम गोली मार देंगे।
अरे तुम साला उसको गोली मारेगा, हम तुमको गोली मार देंगे, हम नहीं मार सकते उसको। तुम कौन होता है मेरा दामाद को गोली मारने वाला?
अरे हम इसका भाई है।
अरे भाई ये तो भाईगिरी जाके अपना घर में करो, हमारे सामने नहीं करेगा। हाँ इमलीपुर का डॉन है, मज़ाक नहीं चल रहा है। रे पगलेट, तुमसे फिर से पूछ रहा है शादी करेगा कि नहीं? हाँ या ना बोलो सीधा।
अरे हम कई बार बोल चुके हैं, हम शादी नहीं करेंगे तुम्हारी बेटी से। हम सपना से प्यार करते हैं, उसी से शादी करेंगे।
अरे कैसे शादी करेगा तुम सपना से? उसका बाप को हम बना चुके हैं, उसका बाप तुमसे अपना बचिया का शादी करवाएगा ही नहीं, बोल के गया है। और अगर वो करवा भी दिया तो हमारे लिए कोई बड़ा बात नहीं है, जब दो को गोली मार सकते हैं तो चार को भी गोली मार सकते हैं। अभी तुम्हारा प्यार का जो बाप है ना, यानी कि टकला नेता, अभी हमारे सामने गिड़गिड़ा रहा था, अपना जान का भीख मांग रहा था, हम उसको छोड़ दिए। इसीलिए अपना सपना देखना छोड़ दो कि तुम सपना से शादी कर पाओगे। तुम्हारा शादी होगा तो सिर्फ़ मेरा बचिया से।
हम शादी नहीं करेंगे तुम्हारी बेटी से।
अरे तुम ऐसे नहीं मानेगा, अब लगता है तुम्हारा बाप को भी उठाना पड़ेगा। अभी तक तो तुम्हारा भाई को गोली मारते ना, अब तुम्हारा भाई और बाप दोनों को गोली मार देंगे अगर तुम शादी नहीं किया तो।
पंडित जी, शादी का विधि स्टार्ट कीजिए।
ये दूल्हा लहंगे में बंदर लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। सात फेरों से बंधा जन्मों का ये बंधन, जा रहा हूँ छोड़ कर तेरी गली बाबुल। धड़कन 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 धड़कन, मेरी धड़कन मेरी धड़कन। मुश्किल अश्कों को छुपाना लगता है, दूल्हे को देख बहुत हँसी लगता है। काला कोठा दूल्हा है इस लड़की का, देख के लगता जैसे कोई कुत्ता है गली का। चलिए यजमान, शादी कंप्लीट हो गया। अब ये लड़का आपकी लड़की का कुत्ता बन गया। चलो कुत्ता, कसम खाओ, तुम हमेशा अपनी पत्नी का कुत्ता बन के रहेगा, कभी भी इससे झूठ नहीं बोलेगा। ये कहेगी तो काटोगे, ये कहेगी तो भौंकोगे, ये जो भी बोलेगी सब बात मानेगा तुम। रात में रोज इसका पैर दबाएगा और इसके खाना खाने के बाद ही तुम खाना खाएगा, और कभी भी इसको धोखा देने के बारे में नहीं सोचेगा। चलो हम जो जो बोले वो दोहराओ। अरे मुँह क्या देख रहा है, घूर क्या रहा है, दोहराओ ना।
अरे ये साला सुधरेगा नहीं, कुछ भी नहीं बोल रहा है। ये बेइज्जती करवा देगा। पंडित को बोल देते हैं, गूँगा है। पंडित जी, ये लड़का गूँगा है, कुछ नहीं बोलेगा।
हाँ तो शादी कंप्लीट हो गया।
और ये साला ये कहाँ फंस गए हम? समझे में नहीं आ रहा यहाँ से निकले कैसे? अब तो मेरा शादी भी हो गया ये गुंडा का बेटी से। अरे ये क्या है बे? पत्नी जब आती है तो दूध लेकर आती है, ये दारू लेकर आ रही है। ये कैसा फैमिली है? और ये क्या है? पलंग पर पैसा सब फेंका हुआ है। लोग का पलंग पर फूल होता है, ये लोग पैसा रखा है। और ये क्या है? पति पत्नी का कमरा में बॉडीगार्ड है। ये कैसा शादी है?
अरे ज़्यादा सोचने का ज़रूरत नहीं है। तुम यही सोच रहा है ना कि बॉडीगार्ड सब क्या कर रहा है इस रूम में? ये सब हमारा बचिया का सेफ्टी के लिए है। अगर तुम कुछ भी कहने का सोचे तो ये तुरंत गोली मार देगा। और ये मत सोचना कि तुम इस लोग को बेवकूफ़ बना दोगे। ये हम विदेश से मंगवाए हैं, बढ़िया रोबोट सब है। कुछ भी गलती किया, गोली मार देगा। और निशाना तो इसका एकदम पक्का है। और चिंता नहीं करो, ये जो हमारा आदमी है ना, ये अंधा है, देख नहीं सकता है, लेकिन सुन बढ़िया से सकता है। अगर हमारा बचिया को मारने का कोशिश किया तो गोली मार देगा तुमको। काहे कि ये बिना देखे भी निशाना बढ़िया से मार देता है।
ये कैसा फैमिली में फंस गए हम? अच्छा डॉन भाई, एक बात बताइए, अब आप शादी करा दिए हैं तो अब हम क्या कर सकते हैं? अब तो आपकी बच्चिया को अपनाना पड़ेगा ही ना। लेकिन ये बताइए, ये पलंग पर इतना पैसा का पड़ा हुआ है? लोग का में तो फूल रहता है, आप पैसा का रखवाए हैं? और आपकी बच्चिया ये दारू लेकर का आई है? और लोग का देखे हैं, उसमें दूध लेकर आती है पत्नी।
अरे फूल पैसा से आता है ना, इसीलिए हम पैसा रखे हैं, क्योंकि मेरे पास पैसा बहुत है। और ये जो पैसा है ना, सुबह तक मेरा स्टाफ में बढ़ जाएगा। और रही बात बोतल की तो हम लोग दूध नहीं पीते हैं, दारू पीते हैं। तुम आम आदमी के घर नहीं हो, सुतरी डॉन के घर में हो।
वो तो हमको पता ही है, तुम्हारा घर साला इंटरनेशनल है। ये सब देखकर तो हमको लग रहा है, पता नहीं आगे हमारे साथ और क्या क्या होगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और बताइए हमारे साथ और क्या क्या हो सकता है और हम यहाँ से कैसे निकले। और आगे का पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।